गालिब का एक शेर है, मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी कि आसान हो गई। ये शेर Rahulgandhi पर लागू होता है। Rahulgandhi भारत जोड़ो न्याय यात्रा के सिलसिले में आज प्रधानमंत्री के गढ़ काशी वाराणसी में थे और जिस ढंग से भीड़ सड़कों पर उमड़ रही थी, जिस ढंग से उत्साही भीड़ थी, जिस ढंग से उनको कुर्मी वोटों का भी सहारा मिल रहा था, वो अपने आप में अनोखा था। तो Rahulgandhi को हटाने की, पथ से डगमगाने की लाख कोशिश हो रही है, लेकिन वो ना तो हटने को तैयार हैं, ना डिगने को तैयार हैं और टसमस करने से इनकार कर रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और अगले 8-10 मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तो Rahulgandhi की ये न्याय यात्रा में रुकावटें डाली जाए, Rahulgandhi की न्याय यात्रा से कोई नैरेटिव सेट नहीं हो, Rahulgandhi की न्याय यात्रा के दौरान india पॉलिटिकल फ्रंट को तोड़-फोड़ का शिकार कर दिया जाए, Rahulgandhi की न्याय यात्रा के दौरान congress के नेताओं में तोड़ा-फोड़ी की जाए, congress के भ्रष्ट नेता भी भले ही क्यों ना हो, उनको पार्टी में लाकर गोदी modi मीडिया के हवाले से कहा जाए कि कितना भारी मास्टर स्ट्रोक चल दिया modi जी ने। ये सारी कोशिशें bjp कर रही है, modi कर रहे हैं, amitshah कर रहे हैं, जेपी नड्डा कर रहे हैं, गोदी modi मीडिया साथ दे रहा है, अखबार साथ दे रहे हैं, लेकिन Rahulgandhi हैं कि मानते नहीं। असम से ही सिलसिला शुरू हो गया था। हेमंत बिस्वा शर्मा मुख्यमंत्री ने जिस ढंग से यात्रा में रुकावटें डालने की कोशिश की, एफआईआर दर्ज कराई, लेकिन Rahulgandhi डरे नहीं, डटे रहे। पश्चिम बंगाल में गए तो उससे पहले ममता ने ऐलान कर दिया कि Rahulgandhi तो माइग्रेटरी बर्ड हैं, प्रवासी पंछी हैं, congress की 40 से ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी, हम अलग से चुनाव लड़ेंगे। लेकिन Rahulgandhi डटे रहे, उल्टे ममता दीदी की तारीफ ही करते रहे। india पॉलिटिकल फ्रंट में ममता है और समझौता हो जाएगा, इस तरह की बातें करते रहे। बिहार में घुसे तो उससे पहले खेल कर दिया। नीतीश कुमार india गठबंधन को छोड़कर एनडीए गठबंधन में चले गए। लगा लोगों को कि Rahulgandhi की यात्रा अब फ्लॉप हो जाएगी, अब दम निकल जाएगा, अब भीड़ साथ नहीं देगी। उल्टा ज्यादा लोग आए बिहार में। तेजस्वी शुरुआती दौर में नहीं आए, लेकिन जब सेकंड दौर में बिहार से यूपी गए तो लाल रंग की गाड़ी, उसमें अखिलेश ड्राइव, तेजस्वी यादव ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए, Rahulgandhi बगल की सीट में बैठे हुए, बहुत बड़ा पॉलिटिकल मैसेज भेज दिया। और जब दोनों नेता भाषण दे रहे थे तब लालू प्रसाद यादव पटना में कह रहे थे कि नीतीश अगर आना चाहते हैं तो देख लेंगे, उनका स्वागत ही एक तरह से इनडायरेक्ट रूप में करेंगे। तो ये भी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट था।
तेजस्वी का ड्राइविंग सीट पर बैठने का से साफ संकेत आरजेडी के कार्यकर्ताओं को और congress के कार्यकर्ताओं को चला गया कि बिहार में आरजेडी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाना है और congress ने भी इस बात को कबूल कर लिया है, उनके सबसे बड़े नेता ने भी इस बात को कबूल कर लिया है। तो अब सीट शेयरिंग का मसला और कौन-कौन सी सीटों से कौन लड़ेगा वो तो हल हो ही जाएगा। वोट ट्रांसफर में भी पूरी ईमानदारी से काम किया जाएगा, जो किसी भी गठबंधन का जरूरी हिस्सा होता है, ऐसा मोटे तौर पर माना जा रहा है। उत्तर प्रदेश में आए तो पूर्णिमा पटेल, कुर्मी नेता, जिन्होंने bjp के दिग्गज नेता केशव प्रसाद मौर्य को, जो उप मुख्यमंत्री थे, चुनाव में हराया था, थोड़ी सी उनकी कहा सुनी हुई अखिलेश यादव से, लेकिन बाद में उन्होंने कह दिया पूर्णिमा पटेल ने कि देखिए मैं rahulgandhi की यात्रा में शामिल होंगी, उनके साथ रहूंगी और अखिलेश यादव मेरे बड़े भाई हैं। तो ये कहकर बहुत बड़ा एक तरह से राजनीतिक मैसेज भेज दिया। समाजवादी पार्टी में भी, उत्तर प्रदेश में भी एकता के सुर पे बात हो सकती है, बात बनती हुई नजर आ रही है। अगले कुछ दिनों में वो 600-700 किलोमीटर 5-6 दिन में कवर करेंगे उत्तर प्रदेश में। rahulgandhi एक दर्जन से ज़्यादा विधानसभा सीट, लोकसभा सीटों को कवर करेंगे और जैसा कुछ कहा जा रहा है कि अखिलेश यादव भी साथ देंगे, एक जगह या एक या दो जगह उनके साथ होंगे। अगर ऐसा होता है तो वो मंजर अलग होगा। अब आप कहेंगे साहब एक तरफ प्रधानमंत्री कह रहे हैं 370 तो अकेले bjp की आ जाएंगी, बड़ा दावा कर रहे हैं कि एनडीए की 405 हो जाएंगी। बड़े-बड़े गोदी modi चैनल हैं, जो मीडिया है वो सर्वे दिखा रहा है तो उसके आसपास दिखा रहा है, 304 से लेकर तीन सौ छियासठ, तीन सौ छिहत्तर तक सीटें दी जा रही हैं। यानी कुल मिलाकर 272 पार bjp को आसानी से पहुंचाया जा रहा है आज की तारीख में अगर चुनाव होते हैं। लेकिन जिस ढंग से rahulgandhi की रैली में लोग आ रहे हैं, भीड़ आ रही है, क्या ये सिर्फ स्पॉन्सर्ड भीड़ है? क्या ये सिर्फ rahulgandhi का चेहरा देखने आती है? क्या ये घर बैठे ठाले बेरोजगारों की भीड़ है जिनको लगता है चलो आज का दिन फेसबुक या व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया पर गुजारने से अच्छा है कि rahulgandhi की जो ये रैली निकल रही है, पदयात्रा, कार यात्रा, बस यात्रा निकल रही है, उसमें चले जाते हैं। या rahulgandhi जो गरीबों की बात कर रहे हैं, बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, महंगाई की बात कर रहे हैं, अडानी अंबानी की ये सरकार है ये बात कर रहे हैं, अमीरों की कॉरपोरेट जगत की सरकार है ये बात कर रहे हैं, राम मंदिर का ये सियासी फायदा उठाने वाली पार्टी है ये बात कर रहे हैं। इस कारण कुछ लोग आ रहे हैं, खासतौर से युवा लोग, महंगाई के मारे हुए मध्यम वर्ग के लोग, जिनको लोकसभा अभी जो बजट में हुआ उसमें भी कोई राहत नहीं दी गई। बड़ा सवाल उठता है।
काशी की मैं मैं देखकर दंग था, जिन गलियों से प्रधानमंत्री गुजरते हैं और जैसी भीड़ नजर आती है, वहीं से करीब करीब rahulgandhi गुजरे और वैसी ही भीड़ नजर आई। तो नज़ारा क्या कहता है? चीजें बदल रही हैं। गोदी modi मीडिया भले ही ना कहें चीजें बदल रही हैं, लेकिन modi जी राजनीति के पुराने चावल हैं, वो समझते हैं कि चीजें बदल रही हैं। वो जानते हैं कि 272 का आंकड़ा सबसे पहले क्रॉस करना जरूरी है, जिसके लाले पड़े हुए हैं। तो स्वाभाविक है कि अशोक चौहान को भी लेना है, राजस्थान से भी जो भी मिल जाए, कमलनाथ नकुलनाथ की भी बात चल रही है, राजस्थान से महेंद्रजीत सिंह मालवीय की बात पक्की हो गई है, आरएलडी को तोड़ लिया गया है, नीतीश कुमार को तोड़ लिया गया है, मायावती को india गठबंधन से अलग कर दिया गया है, अरविंद केजरीवाल पर लगातार दबाव डाला जा रहा है, ममता को भी india पॉलिटिकल गठबंधन से अलग कर दिया गया है, शरद पवार पर भी दबाव डाला जा रहा है, एनसीपी को असली एन, जो अजीत पवार की एनसीपी है उसको असली एनसीपी घोषित कर दिया गया है। तो चौतरफा दबाव है। दक्षिण में दबाव नहीं है तो दक्षिण में आर्थिक दबाव डालने की कोशिश हो रही है कि जो केंद्र पैसा देता है वो जिन राज्यों को जितना मिलना चाहिए उतना दक्षिण भारत के राज्य आरोप लगा रहे हैं कि उनको नहीं मिल रहा है, धरने पर मुख्यमंत्रियों को बैठना पड़ रहा है। तो ये कहानी क्या कहती है? और सबसे बड़ी बात है कि rahulgandhi अपने नारे से, अपने वादे से, अपने जिस बात को वो जोर देते हैं उससे हटे नहीं हैं। उसी पर महंगाई पर जोर है, बेरोजगारी पर जोर है, आर्थिक विषमता पर जोर है, जातीय जनगणना पर जोर है। ये तमाम बड़े मुद्दे हैं जिनको वो पकड़ कर रखे हुए हैं, उनको छोड़ नहीं रहे हैं, इधर उधर दाएं बाएं बिदक नहीं रहे हैं। ये एक बड़ी बात है और इसको एक बड़ा एजेंडे के रूप में सामने रख रहे हैं, नैरेटिव के रूप में सामने रख रहे हैं। और bjp के पास कोई तोड़ दिखाई नहीं दे रहा। बातें अपनी जगह हो सकती हैं, विश्वगुरु की भूमिका अपनी जगह हो सकती है, रामलला के नाम पर वोट अपनी जगह मांगे जा सकते हैं, राष्ट्रवाद लाभार्थी लाभार्थी अगर bjp के modi जी के हैं तो राज्यों के अंदर राज्य सरकारों के भी अब अपने अपने लाभार्थी हैं और लाभार्थियों के बल पर bjp ने पूरा कंसंट्रेट कर लिया, बूथ मैनेजमेंट की तरफ बढ़ गई है, माइक्रो मैनेजमेंट मैक्रो मैनेजमेंट की तरफ बढ़ गई है। ये बात india गठबंधन को सीखनी होगी। चुनाव सिर्फ नारों से नहीं जीता जाता, नैरेटिव से नहीं जीता जाता, बड़े मुद्दों से नहीं जीता जाता। चुनाव तो वही पार्टी जीतती है जिसके पक्ष में 50% से ज्यादा लोग वोट डाल देते हैं, बटन दबा देते हैं।
पचास प्रतिशत से ज़्यादा इसलिए कह रहा हूँ कि फर्स्ट पास द पोल, यानी ज़्यादा प्रतिद्वंदी के मुकाबले अगर आपको एक वोट ज़्यादा मिलता है तो आप चुनाव जीते हुए हैं। इसके लिए बूथ मैनेजमेंट करना पड़ता है। congress चाहे तो bjp से एक सबक सीख सकती है कि bjp ने अब ये तय किया है कि उनका बूथ लेवल का वर्कर अपने बूथ पर कम से कम 20 लाभार्थियों के संपर्क में रहेगा, उनके लगातार संपर्क में रहेगा, उनसे बात करता रहेगा और मकसद ये है, लक्ष्य ये है कि इन लाभार्थियों में से 80 परसेंट लोग वोट डालने के लिए लाए जाएं और bjp के पक्ष में वोट डलवाया जाए। ये एक बड़ी बात है जिससे bjp से congress rahulgandhi सबक सीख सकते हैं। शुक्रिया मेरा वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। शुक्रिया।